सब्सक्राइब करें Fully4world यूट्यूब चैनल को और साथ दिए गए बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि हमारी तमाम न्यू आने वाली वीडियो आपको मिल सके। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं Fully4world यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है आज़म और हमारे पास है डॉलन्स कंपनी का माइक्रोवेव, जिसमें प्रॉब्लम ये आ रही है कि जी ये माइक्रोवेव जो है हीट नहीं कर रहा, चल रहा है बट इसमें कुछ बटन जो है टच जो है वो काम नहीं कर रहा है, जिसकी वजह से ज़ाहिर सी बात है अगर वो प्रेस ही नहीं होगा तो ओवन माइक्रोवेव नहीं चलेगा। सप्लाई आ रही है क्योंकि डिस्प्ले हमें इसका शो हो रहा है। वैसे मैंने ये वाली साइड ओपन कर रखी है, ये इसका डोर है और ये वाली साइड जो है मतलब इसका जो पैनल है वो मैंने ओपन कर रखा है। इसके ऊपर से मैंने इसका उतार लिया है। मैं आपको यहाँ पर अगर दिखाऊँ, जी हाँ, यह है इसका जी पैनल टच। तो इसमें जो है स्टार्ट वाला बटन नहीं काम कर रहा और स्टॉप वाला भी नहीं काम कर रहा। ये एक दो बटन है जो काम कर रहे हैं, बाकी कुछ बटन काम नहीं कर रहे। तो स्टार्ट वाला जब काम नहीं करेगा तो डेफिनेटली वो वर्क ही नहीं करेगा। बाकी जो भी हम प्रेस कर लें, स्टार्ट से ही इसने आगे ऑपरेट होना होता है। तो ज़ाहिर सी बात है माइक्रोवेव की हीट गन को पावर ही नहीं जाएगी तो ये ऑन नहीं होगा। तो ज़्यादा वीडियो को लॉन्ग नहीं करते। यहाँ पर मैं आपको ये चीज़ क्लियर करने वाला हूँ। मैं इस पर वीडियो बना दूँगा कि ये बटन काम क्यों नहीं करते, इसको कैसे रिपेयर किया जाता है। रिपेयर करने के बाद अगर ये इसका जो टच था वो रिपेयर ना हो पैनल, तो फिर इसके ऊपर बटन कैसे लगा दिए जाते हैं, वो भी टच ही काम करते हैं, ठीक है। तो लेकिन अभी की वीडियो जो है इसमें फ़ॉल्ट को कैसे फाइंड आउट करना था वो मैं आपको क्लियर कर रहा हूँ। मतलब इसमें हमें ये कैसे पता चलेगा कि भाई अभी हमारा दूसरा हिस्सा तो बिल्कुल ठीक है कि नहीं, ये चीज़ कैसे हमें क्लियर होगी, ये हमने देखनी है। तो ये देखने के लिए यहाँ पर भाई हमारे पास ये इसके तीन जैक थे, ठीक है, पावर वाला और दूसरे लाइट्स वगैरह, ये बटन्स वगैरह के। तो ये जैक हमने इधर पैनल के रिमूव कर दिए और इधर नीचे जो है इसके दो वायर्स हैं जो ट्रांसफार्मर के यहाँ पर लगी हुई हैं, इन दोनों को मैं उतार लूँगा, ठीक है। रेड वायर फर्स्ट और सेकंड जो है ये दो ही वायर्स हैं, ठीक है। इनको साइड पर करने के बाद अभी ये वाला एरिया हमारा अलग हो गया, ये वाला सारा एरिया जो पैनल था वो और यहाँ से मेन सप्लाई तक सारा एरिया अलग, सिर्फ माइक्रोवेव, कैपेसिटर और यहाँ पर इसके अंदर जो है फ्यूज़ है और नीचे एक लगा हुआ है ये, इसमें एक डायोड भी है और ये ट्रांसफार्मर, ये वाला एरिया एक साइड पर आ गया। चलें अब मैं क्या कर लेता हूँ जी, इसको हमने ऑन करना है। ऑन करने के लिए मैं अलग से अपनी एक्सटेंशन लीड पकड़ूंगा जिसमें जो है मैं इसको ऑन करूँगा, ठीक है जी। इसकी एक साइड पर हम ये लगा लेंगे और एक साइड पर हम ये लगाएंगे, ठीक है जी। दो न्यूट्रल फेस यहाँ पर हमने दे दिए, ओके। अभी एक हम वाटर भी इसमें रखेंगे, ठीक है। वाटर को अभी कैसे हमने इसमें रखना है ये भी देख लें। वाटर जो है आप देख सकते हैं कि नॉर्मल है, इसमें ना तो धुआं निकल रहा है और ये थोड़ा सा ही है और ये अभी चिल है, आपको तो नहीं पता चलेगा, लेकिन खैर धुआं नहीं निकल रहा था, आपको आइडिया हो जाएगा कि गर्म हो रहा है या नहीं। तो अम्पेयर मीटर भी आप लगा सकते हैं, चार से स्टार्ट लेगा, चार पाँच छः अम्पेयर तक इसको चलना चाहिए, ठीक है। तो इसके साउंड से भी पता चल जाएगा। तो चलिए मैं अम्पेयर मीटर को भी साथ कनेक्ट कर ही लेता हूँ। बीस अम्पेयर पर सेट किया और ये हमारा अम्पेयर मीटर भी आ गया। अब इसका स्विच जो है मैं आ, सबसे पहले आपको ये चीज़ क्लियर कर दूँ कि आप इसको आ, सीरीज़ में पहले लगा लिया करें ताकि कोई शॉर्टेज हो तो आपको पता चल जाए, ठीक है। ये सीरीज़ वाली साइड है, ये डायरेक्ट वाली। चलिए मैं इसमें सीरीज़ पे लगाता हूँ और लाइट को देखता हूँ। ये लाइट ऑन हुई, ठीक है, लाइट ऑन हुई और लाइट फुल ऑन नहीं हुई, कम इसकी जो है रोशनी कम थी। फुल ऑन होती तो ये शॉर्ट हो सकता था, लेकिन फुल नहीं ऑन हुई, इसीलिए अब हम इसमें लगाएंगे। फुल जितनी ऑन हुई मतलब उसमें रेजिस्टेंस है, वाइंडिंग काफ़ी चीज़ें आ रही है। अभी मैं इसको डायरेक्ट लगा लेता हूँ और यहाँ पर देखते हैं। जी हाँ, चार अम्पेयर, छः अम्पेयर, मैक्सिमम अभी नौ अम्पेयर पर आ चुका है, ठीक है। माइक्रोवेव इतने अम्पेयर आठ नौ मैक्सिमम ले लेता है, अगर इससे छोटे साइज़ का होगा थोड़े से कम अम्पेयर होंगे। अभी मैं इसमें कुछ सेकंड ही वेट करता हूँ, दस सेकंड का वेट कर लेते हैं। ओके, अभी देखें आठ अम्पेयर आ चुका है। चलिए मैं इसको अभी ऑफ़ करने लगा हूँ। अभी पानी इसमें गर्म हो गया होगा I think, तो ठीक है मैं इसको ओके मैंने अभी इसको ऑफ़ कर दिया है और इसको बाहर निकाला है और ये हमारा आ गया वाटर। वाटर में से ओके आप देख सकते हैं इसमें से धुआं निकल रहा है, ठीक है। तो मतलब इसको हीट मिली है, मतलब ये हीट हो चुका है। अब इसका मतलब ये हुआ कि भाई हमारी माइक्रो माइक्रोवेव गन जो है ये भी ठीक है, ट्रांसफार्मर मुकम्मल एरिया यहाँ तक जो है ये बिल्कुल ठीक है, और ये वाला एरिया जो था ये भी ठीक था, बट वहाँ पर सिर्फ स्टार्ट का बटन काम नहीं कर रहा था। और अगर स्टार्ट का बटन भी काम कर रहा होता, ठीक है, लेकिन फिर भी ये एरिया ऑन ना हो रहा होता, तो फिर हमारा जो फोल्ड है वो हमने ऐसे ही चेक करना था। अगर इस इस साइड पर ये चीज़ें ठीक होती, हीट वगैरह सही कर रहा होता, डायरेक्ट हमने ये डायरेक्ट किया है, ये डायरेक्ट का ज़हन में रख ले मेथड है, अपनी अलग से लीड के साथ इसको टेस्ट कर लें, सीरीज़ में लगाएं, शॉर्ट ना हो तो फिर साथ आप डायरेक्ट चलाकर पानी रख कर इसमें देख लें। और अगर इस तरह से चल जाए, स्टार्ट ने भी बटन ने काम किया लेकिन इस वो चला नहीं था, हमने इसको डायरेक्ट चला कर देखा तो सही चल रहा है, तो फिर इसमें डोर स्विचेस का मसला आ जाता है। उन पर भी मैं वीडियो बनाऊंगा, एक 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 डोर स्विच को किसी दिन निकाल कर मैं इस पर डिटेल से वीडियो बनाऊंगा कैसे ये प्रेस होकर काम करता है। ये डोर के हिसाब से ही प्रेस होता है, जैसे ही डोर यहाँ से अंदर जाएगा तो इसके पॉइंट्स जो हैं कुछ प्रेस होते हैं, कुछ डिस्कनेक्ट हो जाते हैं।
इस तरह से ये काम करता है, ठीक है। तो ये थी आज की वीडियो। आई होप कि आपको क्लियर हो गया होगा कि ये कैसे जो है माइक्रोवेव हमारा काम करता है, इसमें जो है कैसे हमने टेस्टिंग करना है इसको दो पार्ट में कन्वर्ट करके। अभी मतलब ये बिल्कुल ठीक चल रहा है तो इसका जो पैनल है वो ही रिप्लेस होगा, आ, मतलब कि इसमें जो इसका टच है वो ही रिप्लेस होगा या वो रिपेयर भी हो जाता है। आप उसको रिपेयर भी करवा सकते हैं, रिपेयर नहीं तो आप उसको नया लेकर आएँ और वो आगे जो पैनल है ओनली टच वो आप उसमें डलवा सकते हैं। इसमें आप देखें मैंने स्क्रूज़ ओपन कर रखे हैं और ये है इसका पैनल, ठीक है। ये इसका जैक होता है, ये PCB की बैक साइड पर, वो आप जैक सिंपल रिमूव करेंगे और ये पैनल जो है आप न्यू लाकर इसके ऊपर ऐसे ही लगा सकते हैं। इसको लगाने का तरीका बहुत ही आसान है। इसको लगाने के लिए आपको क्या करना होता है कि जी ये यहाँ पर ये एक होल है साइड पर, इस होल में से आपने इसको इसको गुजार लेना होता है और फिर नीचे से जब ये ऊपर आ जाएगा तो ये यहाँ पर कनेक्ट करके आपने यहाँ पर इसको आपने ऐसे कनेक्ट कर देना है। ऐसे कनेक्ट करने से ये जो है इसका डिस्प्ले वो ऊपर वाली साइड से डिस्प्ले बाहर चला जाएगा, ठीक है। इस तरह से इसकी फिटिंग बन जाएगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।